Welcome back to Allyium chemistry. आज हम बात करने वाले हैं कि IITJAM chemistry के लिए क्लास ट्वेल्थ में मैथमेटिक्स नहीं है और ग्रेजुएशन में भी मैथमेटिक्स नहीं है, या ग्रेजुएशन में जो भी आपने क्लास ट्वेल्थ में मैथमेटिक्स था पर ग्रेजुएशन में नहीं है, तो हमें आईआईटी में एडमिशन मिलेगा या नहीं, या एनआईटी में एडमिशन होगा नहीं होगा। आज के इस वीडियो में मैं यही बात करने वाली हूँ और एग्जाम डेट भी जा चुकी है, so now what we do, इन सबका सोल्यूशन आज मैं आपको प्रोवाइड कराने वाली हूँ। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ओके, सो सबसे पहले आप ऑफिशियल वेबसाइट पर चलते हैं, NIOS यानी ओपन स्कूलिंग। जैसे मैं ऑफिशियल वेबसाइट पर जाती हूँ तो आप यहाँ पर एडमिशन ओपन करते हैं, एडमिशन पोर्टल ओपन किया। एडमिशन पोर्टल ओपन करते ही टेंथ या ट्वेल्थ, क्योंकि हमें ट्वेल्थ के एग्जाम के बारे में बात करनी है। देखो सबसे पहले कि आप विदाउट, अ, ट्वेल्थ, अ, मैथमेटिक्स के आप IITJAM chemistry के लिए एलिजिबल नहीं हो, ठीक है, ज-, ज-, क्योंकि बायो वाले स्टूडेंट होंगे जनरली, तो बायो वाले स्टूडेंट ने मैथमेटिक्स तो पढ़ा ही नहीं होगा और उनका सिलेबस में भी नहीं होगा, सो प्रॉब्लम आ सकती है। फिर इसका कुछ ना कुछ सोल्यूशन तो होगा। तो यहाँ पर एक सोल्यूशन आता है, वो सोल्यूशन ये है कि आप ओपन स्कूलिंग से पेपर दो अपना, आप ओपन स्कूलिंग से मैथमेटिक्स का पेपर निकाल दो, ठीक है। बहुत ईजी होता है पेपर, इतना टफ नहीं होता। हालाँकि क्लासेस भी यहीं पर लगती है, अब तो क्लासेस भी यहाँ पर ये लगवाते हैं, एक दो चार क्लासेस आप देख लेना, आपको पता चल जाएगा क्या होता है क्या नहीं होता है, ठीक है। अ, तो दूसरी बात है कि ओपन स्कूलिंग कैसे काम करेगा, ओपन स्कूलिंग, अ, में हम कैसे एडमिशन कराएँ अपना, और अभी कुछ है भी नहीं है। देखो सबसे पहले एडमिशन के पोर्टल पर जाने के बाद आप जैसे यहाँ पोर्टल ओपन करने के बाद आप इंपॉर्टेंट डेट करते हो, तो इंपॉर्टेंट डेट में मेरे पास यहाँ दो ऑप्शंस आते हैं। देखो ये पूरा साल आप एडमिशन करा सकते हो, पर इसमें ना शिफ्ट बना रखी है, एक समर एक विंटर। तो अभी हमारे पास जो रजिस्ट्रेशन चल रहा था 16 मार्च से लेकर 15 सितंबर तक, 15 सितंबर तक जो रजिस्ट्रेशन था वो समर सीजन के लिए था, यानी कि जिन बच्चों ने 15 सितंबर तक अपना एडमिशन कराया उनका पेपर अप्रैल मई 2022 तक हो जाएगा। पर जिन बच्चों ने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं कराया उनके पास टाइम है 16 जनवरी से लेकर 15 मार्च तक, 15 मार्च तक वो अपना एडमिशन करा ले, ताकि उनका जो एग्जाम होगा वो 22 में ही हो जाएगा, पर अक्टूबर नवंबर 2022 तक। हालाँकि IITJAM chemistry की अगर मैं बात करूं तो IITJAM chemistry वाले सितंबर 2022 तक सभी डॉक्यूमेंट्स मांगेंगे, 30 सितंबर तक, ठीक है। और ये जो हमारा एग्जाम होने वाला है ये अक्टूबर में होगा। तो एक तरीका तो ये है कि आप अपनी जहां भी आपके आईआईटी में या एनआईटी में एडमिशन होता है वहां आप मेल कर सकते हैं कि हमारा भी एग्जाम नहीं हुआ, तो एग्जाम तो मे बी वो इसके बारे में कुछ सोचे। या दूसरा जो तरीका होता है वो है ऑन डिमांड एग्जामिनेशन। ये जो ऑन डिमांड एग्जामिनेशन होता है ऑन डिमांड एग्जामिनेशन में क्या है कि आप ये एग्जाम एवरी मंथ होता है। अगर आप चाहते हो कि आपको अभी चाहिए, आप अभी से अपना आ, मतलब आप ये चाहते हो ना कि आपका आईआईटी में एडमिशन हो, तो वो तो रिक्वायरमेंट है वहाँ पर मैथमेटिक्स की, पर आपके पास क्लास ट्वेल्थ में मैथमेटिक्स नहीं था, तो आप यहाँ ऑन डिमांड अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। ऑन डिमांड में क्या होता है, एवरी मंथ पेपर होता है। यहाँ पर आपका जो सब्जेक्ट है आपको मैथमेटिक्स के लिए करना है ना, तो आप मैथमेटिक्स के लिए टू डबल वन इसका कोड है, यहाँ पर आप अपना एडमिशन करा सकते हैं, ठीक है। सेकेंडरी सीनियर सेकेंडरी लेवल पर जो हमारे एग्जाम्स होंगे तो यहाँ इन्होंने दे रखा है, तो मैथमेटिक्स का एग्जाम ऑन डिमांड होगा, एवरी मंथ होता है। कैसे करना है इसे क्लिक करें, यहाँ पर इन्होंने पूरा प्रोसीजर दे रखा है, अपना रजिस्ट्रेशन कराएँ, ये ये सब करने के बाद दो तीन स्टेप इन्होंने लिख भी रखा है किसके। अगर आप NIOS पहले लर्नर्स हैं तब थोड़ा इजी है, अगर आप नहीं है तो आपको पहले यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन कराना होगा, तो स्टिल कोई बात नहीं, आप अपना रजिस्ट्रेशन यहाँ करा सकते हैं। Contact us and important links यहाँ पर इन्होंने प्रोवाइड करा रखे हैं, बुक्स और study material ये यहीं पर प्रोवाइड के लिए इन्होंने बता रखा है, free sorry fee related queries, कुछ भी आपका डाउट है तो मैं इन शॉर्ट में आपको इतना बताना चाहूँगी, आप यहाँ पर अगर चाहते हो आपका एग्जाम फेब में हो जाएगा, IITJAM chemistry का एग्जाम फेब में थर्टीन फेब को हो जाना है, या जब भी आपका फेब में हो जाएगा, उसके बाद आप मार्च में ऑन डिमांड एडमिशन करा लो अपना। ऑन डिमांड अगर कराना चाहते हो तो मार्च में ऑन डिमांड करा लो। अगर आप इस तरह से कराना चाहते हैं कि आप अक्टूबर नवंबर वाला पेपर देना चाहेंगे तो वो भी करा सकते हैं। इनकी फीस थोड़ी कम होती है जबकि ऑन डिमांड की थोड़ी ज्यादा होती है। तो देखो ऑन डिमांड एग्जाम का अपना बेनिफिट है, ऑन डिमांड एग्जाम का यही बेनिफिट है कि हमें एकदम से चाहिए तो हमारे पास अवेलेबल नहीं होगा तो एडमिशन कैंसिल हो जाएगा, पूरी साल की मेहनत खराब हो जाएगी। सो बेटर है कि आप मार्च में ऑन डिमांड एग्जाम दे दें, ईजी होता है, काफी मुश्किल नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ पर आप ऑन डिमांड एग्जाम मैथमेटिक्स का दे सकते हैं। और यहाँ पर इन्होंने वर्चुअल क्लासेस भी लगा रखी है, इनकी ऐप है, इस ऐप को ओपन करके आप यहाँ पर सब कुछ आपको समझ आता रहेगा क्या है यहाँ पे, ठीक है। और भी मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा शो करना चाहूँगी, देखो यहाँ पर ऊपर इस बार मेंशन हो रहा है कि इस टीचर की क्लास इतने बजे है, ठीक है ना। तो आप यहाँ क्लासेस लगा सकते हैं। ऑन डिमांड एग्जामिनेशन पोर्टल को ओपन करो, यहाँ पे जैसे यहाँ ओपन करते हो तो आपके पास यहाँ पर ऑप्शन आता है एडमिशन का, ठीक है। नहीं, ये ऑन डिमांड में देखो यहाँ पूरा प्रोसीजर दे रखा है, कैसे कैसे होता है, क्या क्या फीचर्स हैं, कौन कौन से एग्जाम है। अगर आप सीनियर सेकेंडरी ऑब्वियसली आप मैथमेटिक्स का देंगे तो आप यहाँ मैथमेटिक्स सॉरी थ्री ट्रिपल वन है सीनियर सेकेंडरी का, वो तो उनका है ना सेकेंडरी वालों का, सीनियर सेकेंडरी का है three triple one double one three double one वाला आप यहाँ से कर सकते हैं। कैसे होता है देखो इन्होंने लिख रखा है कि Examination day for the theory paper कब कब होता है, Tuesday Wednesday Thursday for the regional centre, और जो नोएडा वाले हैं उनमें कौन सा होगा, दूसरे सेंटर। सेंटर्स कहाँ से पता चलेंगे, इन्होंने सब मेंशन कर रखा है यहाँ पर, तो आप सेंटर भी देख सकते हैं यहाँ पर कौन कौन से सेंटर बनने वाले हैं। सो I think ये एक लास्ट ऑप्शन बनता है हमारे पास ऑन डिमांड एग्जामिनेशन, आप कभी भी करा सकते हो एवरी मंथ, ठीक है। There will be on demand examination during the month of April, इन चार महीनों में नहीं होगा, अप्रैल मई अक्टूबर नवंबर, क्योंकि इनमें इनका अपना एग्जाम होता है। तो अप्रैल मई अक्टूबर नवंबर में तो ऑन डिमांड होने नहीं वाला। बाकी जितने मंथ बचे जनवरी फरवरी, अब जनवरी फरवरी में आप IITJAM की तैयारी कर रहे होंगे तो आप मार्च में करा लो, दिस इज बेटर. मार्च में करा लो, जून में कराओ, जुलाई में कराओ, कराना कैसे है वो आप यहाँ से अपना देख सकते हैं, अपना रजिस्ट्रेशन करा लेना। देखो इन्होंने ब्लॉक वगैरह का स्ट्रीम वगैरह दे रखा है, रजिस्ट्रेशन तो आप यहाँ से कर ही लेंगे अपने आप, कोई उसमें तो दिक्कत नहीं है, ठीक है। Student corner, learner corner registration के लिए मिल जाएगा, अदरवाइज नहीं मिला तो मुझे बता देना, रजिस्ट्रेशन का हम प्रोवाइड करा देंगे लिंक, ठीक है, हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। बाकी अब ग्रेजुएशन की बारी आती है कि ग्रेजुएशन में ऐसा, ग्रेजुएशन में आपको मैथमेटिक्स की जरूरत है नहीं जरूरत है, उसके लिए आप यहाँ पर ऊपर आपको आई बटन नजर आ रहा होगा, उस वीडियो को देख लेना, वहां से आपको पता चल जाएगा, ठीक है। So thank you so much to watch this video. अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट करके बताइएगा। And, uh, okay, so thank you so much. Like the video जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें चैनल को, ठीक है। Bye bye, thank you so much.